असलाम अलेकुम एवरीवन वेलकम बैक टो मैं ट्यूब चैनल तो आज हम बनाने वाले बहुत ही जबर्दस ब्रेड डॉल्स तो आप लोग ने ट्राइ किया होंगे अगर ट्राइ किया तो कॉमें ने जरूर पताना तो चलिए इसे हम बनातने किये कैसे बनेंगे ब्रेड डॉल्स बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहां पे लिया है बॉइल पटेटोस तो यहां पे हमने चार-पाच पटेटोस लिया है और इसे मैश कर लेंगे मैश करने के बाद इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून नमग वन टीस्पून ड्रेड चिली पाउडर हाफ टीस्पून चिली फ्लेक्स हाफ टीस्पून जीरा पाउडर हाफ टीस्पून काली मिश पाउडर वन टीस्पून चार्ट मसाला और थोड़ी सी हरी मिर्च और धन् मिक्स कर लेंगे और यह देखिए इस पटिटो इस थे जेज़ प of仔 कुछी है तो आज हम उसी तरह के बनाएंगे तो यहां में ब्रेड लिया है उसे पानी में डिप किया है और इसके बाद इसे हलके हाथों से प्रेस करके इसमें जो पानी है वो निकाल देंगे और इसके बाद इसमें हमने जो फ्लिंग रेडी की थी वो रखेंगे और इसे अच्छे से जिसी अच्छे से तेल में इसकी बाहां ना निकले कैंव टेल सारे ओटary इसके बाद हम इसे प्र edi करेंगे तो आट यहां भी वह हूझा शूक्या और थीप कर देंगे और इसके जो निदे के कोटिंग होती जबरदस लागती है तो इस तरह से आप लोग ठुट करना बहुत ही मज़े की लगते हैं बस इसे अंडे में कोट करना है और इसे तेल में डाल देना है और इसे लो फ्लेम पर ही हम फ्राइँ करेंगे जिसे अच्छे से अंदर तक फ्राई हो जाएं यह तरह सारह रोल हमें अंडे में कोट करना है और फ्रय कर देना ऐसे फ्राय कृई आप चैनल पर नहीं जरु टीजिंगे तो ढी OWN तुम अभने खेंद मन मश्र करके अगए अब और यह देखिए ड्रोल्स हमारे अच्छे से फ्राय हो चुके इन्हें निकालेंगे ही तूटें ना और यह हमारे ब्रेड रोल्स तयार हो चुके हैं देखने में बहुत ही मज़े कर लगते हैं लेकिन सच में खाने में बहुत मस्त है तो आप लोग इन्हें बना कर ज़रूर देखिए आप लोग ने अब तक ब्रेड रोल्स की बहुत से रसीपी ट्राइक होंगी पर जिस तरह स ट्राइक कीजिए तो बहुत ही मज़े के लगते हैं और जाइसमें अंडे की कोटिंग कर दो और इसके साइड भी ना कट कर तो यह और ही मज़े के लगते बिल्कुल स्ट्रीड स्टाइल फूड आपका बन जाता है तो अकर आप एक दू ब्रेड डोल्स खालें तो आपका बहुत जादा बढ़ जाएगा तो आप लोग यह रेसिपी ज़रूर ट्राइक कीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेर और सब्सक्राइब ओके अलाहाफिज